Hello everyone, welcome to IQ World दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को नए साल की धेर सारी सुबकामनाई देता हूँ सुनहरे सपनों की जनकार लाएगा नववर्स खुसियों के अनमोल उपहार लाएगा नववर्स आपकी राहों में फूलों को बिखराएगा नववर्स महकी हुई बहारों की खुसबू लाएगा नववर्स हैपी नवव इयर 2022 दोस्तों, यहाँ पर आप एक न्यूज देख रहे हैं बिहार सरकार समाने परशासन विभाग के तरब से यहाँ पर बिहार करमचारी चैन आयोग के लिए एक यहाँ पर आदेश निकाला गया है आप लोगों को जानना बहत जरूरी है क्योंकि दोस्तों कोई भी अगर अपडेट कोई भी न्यूज आता है तो आपको जानना बहत जरूरी रहता है BSSC के रिगार्डिंग यहाँ पर BSSC के कांसेलिंग के रिगार्डिंग यहाँ पर न्यूज आया है देखिए दिनांक 11-2022 का यह आदेश है इसमें क्या कहा गया है अच्छे समझने का प्रयास करते है देखिए यह संख्या दिया हुआ है लेटर का ठीक है विभागी आदेश संख्या 14487 दिनांक 3-2221 आदेश संख्या 16352 दिनांक 3-2221 एवं आदेश संख्या 16443 दिनांक 24-2221 के द्वारा पर्थम इंटर अस्तरिय स्वनुक्त मुख्य परत्योगता परिक्षा 2014 के अभ्यर्थियों के काउंसिलिंग कारिय करने के लिए बिहार करमचारी चैन आयोग पटना के कारियाले में परतिनियुक्त बिहार परसासिनिक सेवा यानि की B.A.S. के सभी 6 पदाधिकारियों की परतिनियुक्ती अबधी दिनांक 7 2022 तक बढ़ाई जाती है ठीक है यही नोटिस था दोस्तों आपको पहले से पता है बिहार सचिवाले यानि की बिहार सिक्रेट सर्विस का जो है जो भी पदाधिकारी और करमचारी थे उनका तो अल्रेडी 7 2022 तक यहां पर बढ़ा दिया गया था लेकिन जो बिहार परसासिनिक सेवा के करमचारी पताधिकारी है उनका भी परतिनियुक्ती जो है 7 2021 2022 तक यहां पर बढ़ा दिया गया है तो दोस्तों यहां पर काफी खुस खबरी है आप लोगों के लिए अगर आप लोग नया साल में चाहते हैं कि आप लोगों को जल्दी जल्दी जॉब मिल जाए अगर आप काउंसिलिंग करवा चुके और चाहते हैं कि आपका प्रति तो दोस्तों उस से पहले 11 एक से पहले बिहार करमचारी चैयन आयोग जो है वो चाहती है कि उनके जितने भी पेंडिंग काम है जितने भी काम है वो पूरा कर लिया जाए यानि कि साथ एक तक सारे यहां पर काम पूरा कर लिया जाए तो अगर 11 एक 22 का जो सुनवाई होने वाला हीरिंग होने वाला है हाई कोट में अगर उसमें नए NCL को माननेता मिल जाता है तो उसके बाद जल्द ही यहां पर final met list यहां पर प्रकासित कर दिया जाएगा और किनका कौन सा post मिला वो भी यहां पर प्रकासित कर दिया जाएगा यहां पंदरह जनवरी तक यहां पर अनुमान है कि जो final met list है वो आ जाने की संभावना है अगर 11 तारिक के सुनवाई में अगर new NCL new NCL को माननता मिल जाता है तो क्योंकि दोस्तों यहां पर अगर new NCL को माननता पतना हाई कोट नहीं देती है तो क्योंकि दोस्तों new NCL के अधार पर किसी बेश्टेंट को चाटना बहुत ही दुरभागे पूर्ण है बिहार के लिए क्योंकि जो भी एश्टेंट्स अभी काउंसिलिंग में भाग लिए हैं वो अपने merit के अधार पर काउंसिलिंग में गए हैं अगर उनको new NCL और old NCL को ल माननेता दिलवाना ही है हराल में और मुझे उम्मीद है कि 11 तारिक के सुनवाई में ने NCL को माननेता मिल जाएगी अब देखिए आगे कहा रहा है कि सभी प्रति नियुक्त पताधिकारी प्रति नियुक्ति अवधी समाप्त होने पर स्वता अपने पद अस्थापन वाले पद पर योगदान करेंगे ठीक है अब देखिए अब ये कहां कहां भिज़ा गया है देखिए परतिलेपी अपर मुख्य सचीव परधान सचीव, सचीव समध्यर्द विभाग, बिहार पतना, सचीव बिहार करंचरचेन आयोग पतना, मुख्य सचीव के अप्त सचीव, ब बिहार पटना को विभाग ये वेव साइट पर अपलोड करने है तू संबंदित प्रादिकार को सुचना और से करवाए है तू प्रेशित किया गया है देखिए बिहार सकार के अबर सची एक एक दो हजार बाइस तो दोस्तों यहां पर काफी यहां पर अच्छी नीज है ये कि 11 तारिक से पहले सारा यहां पर कार्या को खटम कर लिया जाएगा बिहार ससी के द्वारा और 11 तारिक को जैसे सुनवाई होगी उसके बाद आगे का कारवाई किया जाएगा ठीक है दोस्तों तो यही नीज था उमिद करता आप लोग लाइक नहीं करते हैं वीडियो को मुझे बहुत दूख होता है क्योंकि मैं दोस्तों आपके लिए दिन भर BSSE के साइट यानि जितने भी साइट है सारे को चेक करता रहता हूँ ठीक है और आप लोग एक लाइक तक नहीं करते हैं वीडियो लाइक कीजेगा वीडियो को सेखिए सब्सक्राइब कर लिजेगा बबबाई टेक केर बेश्ट अपनक